Hello students, welcome to our Learn India Everyday platform run by Alcaro Career Institute. जैसा कि बच्चों हमने हमारा न्यू टॉपिक preposition स्टार्ट किया है, हमने उसका लास्ट वीडियो में इंट्रोडक्शन डिस्कस कर लिया था और साथ ही साथ हमने ये भी डिस्कस किया था कि हमारे prepositions 4 टाइप्स और 3 टाइप्स पे क्लासिफाइड हैं, कैटेगराइज्ड हैं, तो वो भी हमने डिस्कस कर लिए थे जो कि हमारे टाइम, प्लेस और डायरेक्शन में थे। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कुछ आपके prepositions जो आपके बहुत ज़्यादा यूज में आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो आपने पढ़ा है इन हमारा preposition होता है और वो आपको मोस्टली ऑफ the sentences में देखने को मिलता है, ठीक है। In January, in the box, ऐसे कर करके इन हर जगह यूज होता है, लेकिन कभी हमने ये नहीं सोचा कि इन कहाँ कहाँ पर यूज होता है। तो आज हम उसको डिस्कस करने वाले हैं कि इन हमारी कौन कौन सी जगहों में यूज में आता है। देखिए, to show that the noun is in a surrounded or enclosed space, that is closed on all sided, that is it is inside something. ये बच्चों वहां पर यूज आता है जहां पर कोई चीज जो है वो सराउंडेड है या क्लोज्ड है फ्रॉम 4 साइड्स। अब आप मेरी बात समझिए, एक बॉक्स है, उसके अंदर अगर आपने कुछ रखा हुआ है तो आपने जो चीज रखी हुई है उसका रिलेशन उस बॉक्स से है, लेकिन वो जो चीज है वो किसके अंदर है, बॉक्स के अंदर है, और जो बॉक्स है वो ऑल ओवर the sides क्या होते हैं, कवर्ड होते हैं। तो इसका कहने का मतलब ये है कि इन हम वहां पर यूज करते हैं जहां पर जो मटेरियल होता है या जो भी चीजें होती है, नाउन हो प्रोनाउन हो, वो 4 साइडेड से कवर्ड वाले एरिया में हो, उसके अंदर हो। For example, the cat is hiding in the box. जो कैट है वो कहाँ पर हाइड कर रही है, बॉक्स के अंदर। अब बॉक्स के तो 4 साइड क्या होते हैं, कवर होते हैं, और कैट क्या कर रही है, उसके अंदर छुपने का ट्राई कर रही है। तो आपको रिलेशन पता चल गया बॉक्स और कैट के बीच में। तो ये क्या हो गया, preposition हो गया, ठीक है। ये प्रीपोजिशन ऑफ प्लेस है कि वो हाइड कहाँ करना चाह रही है, बॉक्स के अंदर हाइड करना चाह रही है, तो ये प्रीपोजिशन ऑफ प्लेस में आएगा। दूसरा, to show position within towns, state, countries etcetera. अगर आप किसी टाउन, कंट्री, स्टेट को इंडिकेट कर रहे हो तो भी आप किसका यूज कर सकते हो, इन preposition का यूज कर सकते हैं। For example, I have a meeting in New York. मेरी कहाँ पर मीटिंग है, न्यूयॉर्क में है। तो न्यूयॉर्क क्या है, एक प्लेस है जिसे आप डिनोट कर रहे हैं, इंडिकेट कर रहे हैं, क्योंकि आपकी वहां पर क्या है, मीटिंग है। तो आप प्लेसेस के लिए लाइक स्टेट्स, कंट्री या जो भी है उनके लिए आप इनका यूज कर सकते हैं।
Third one is use in with weeks, months, year, seasons and part of the day. Part of the day का मतलब होता है आप आफ्टरनून ले लीजिए, in the morning, in the afternoon, in the evening, तो ये डे के पार्ट है, ठीक है। आपका मॉर्निंग से स्टार्ट होता है डे, फिर वो आफ्टरनून में आता है, फिर वो इवनिंग में आता है एंड then last आपका नाइट में आता है। तो पार्ट ऑफ the day के लिए भी हम क्या यूज करते हैं, इन preposition का यूज करते हैं। साथ ही साथ अगर हमें मंथ्स को डिनोट करना हो, वीक्स को करना हो या फिर हमारे सीजन्स को करना हो, तो भी हम किसका यूज करते हैं, इन का यूज करते हैं। In winters, in summer, in autumns, तो ये सारे क्या है आपके सीजन्स हो गए। इन जनवरी, इन मार्च, ये आपके मंथ्स हो गए। तो आप इन सारी चीजों के लिए क्या यूज करते हैं, इन preposition का यूज करते हैं। For example, I will be back in 3 weeks. मैं कब तक आ जाऊंगा, 3 हफ्तों में आ जाऊंगा। तो आपने वीक के लिए क्या किया, इन preposition का यूज किया। He was born in 1990। अब आपने यहाँ पे ईयर बताया, उसका बॉर्न डे बताया या बॉर्न ईयर बताया, तो आपने यहाँ पर किसका यूज किया, इन preposition का यूज किया। तो कहने का मतलब ये है, अगर आप ईयर, सीजन्स, मंथ्स की बात करते हैं या फिर पार्ट ऑफ अ डे की बात करते हैं, तो आप किसका यूज कर सकते हैं, इन preposition का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम मूव करेंगे हमारे ऑन preposition की तरफ। ऑन देखिए कहाँ पर यूज होता है, when something is touching the other thing or is attached to it. जब कोई चीज किसी से जुड़ी हुई है, अटैच है, या फिर किसी चीज के ऊपर कोई चीज रखी हुई है, पुट ऑन है, तो वो क्या कहलाएगा, उसमें आपका ऑन preposition यूज होगा। For example, the pot is on the table. अब मान लीजिए टेबल है और ये पॉट है, तो ये पॉट जो है ये क्या है, इस टेबल के ऊपर रखा हुआ है, तो इसके ऊपर किसी ने पुट किया हुआ है, या फिर आप कह सकते हो इससे ये अटैच है, दोनों एक दूसरे को अटैच कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपने इन दोनों का रिलेशन बताने के लिए किस preposition का यूज किया है, ऑन का यूज किया है। अब आपको पॉट और टेबल इन दोनों का रिलेशन किससे पता चल रहा है, ऑन preposition से पता चल रहा है, ठीक है। Next, to show the meaning of travelling. अगर आपको ट्रैवलिंग के बारे में कुछ अपनी इंडिकेशन देनी है तो भी आप ऑन का यूज कर सकते हैं, या आपको अपना इंटरेस्ट बताना हो ट्रैवलिंग के रिगार्डिंग तब आप ऑन का यूज कर सकते हैं। कैसे, she loves travelling on a plane. उसको ट्रैवलिंग करना तो पसंद है, पर किस में पसंद है, प्लेन में पसंद है। तो आपने इसको स्पेसिफाई करने के लिए किसका यूज किया है, ऑन preposition का यूज किया है।
The next one, use on for days and date. अब प्रीवियस वाले टॉपिक में इन जो हम यूज कर रहे थे वो मंथ में कर रहे थे, सीजन में कर रहे थे, ईयर में कर रहे थे या पार्ट ऑफ अ डे में कर रहे थे। बट अगर हम बात करें बच्चों डेज एंड डेट की, तब हम ऑन का यूज करते हैं। कैसे? On Sunday, on Monday, on 29 October, ऐसे करके हम क्या करते हैं, डेट्स और डेज के लिए ऑन का यूज करते हैं। It's his birthday on Sunday, उसका बर्थडे है, कब है? संडे को है। तो ये क्या है बच्चों, आपका preposition यूज हो रहा है डेट्स एंड डे में। तो ये देखिए कितना इंपॉर्टेंट है कि हम अक्सर ये चीजें ध्यान में नहीं रखते हैं कि इन और ऑन दोनों सिमिलैरिटीज वाली चीजों के लिए यूज हो सकता है, बट एक बिग डिफरेंस होता है। जो डेज और डेट होंगे उसके लिए ऑन का यूज होगा, जो वीक्स होंगे, ईयर होंगे, सीजन्स होंगे या आपके मंथ्स होंगे, उनके लिए आपका इन यूज होगा। ठीक है, लास्ट हम बात करेंगे आज बच्चों एट की। एट भी हमारा बहुत यूज होने वाला preposition है। अब इसका कहाँ यूज करते हैं देखिए, to show the exact point और लोकेशन। जब आप एकदम एग्जैक्टली कोई लोकेशन को लोकेट करते हैं या इंडिकेट करते हैं, कन्वे करते हैं, तो आप एट का यूज करते हैं। ठीक है, Divya is standing at the door. Divya कहाँ खड़ी है? डोर पर खड़ी है। तो अगर मैं अब उसको कहीं इधर उधर बताती तो मैं किसी और preposition का यूज करती, बट मैं आपको एग्जैक्टली बता रही हूँ कि वो डोर पर खड़ी है, तो वो क्या है, मेरी एग्जैक्ट लोकेशन है दिव्या के लिए। तो मैंने किस preposition का यूज किया है? एट का यूज किया है। ठीक है, second one is place where something typical और some event is going to take place. ऐसी प्लेस के लिए जहां पर कोई बहुत बड़ी चीज या कोई इवेंट होने वाला है, तो उसके लिए भी हम एट का यूज करते हैं। ठीक है, the final for dance competition took place at the head office. जो फाइनल है डांस कंपटीशन का वो कहाँ होने वाला है? हेड ऑफिस में होने वाला है। तो हेड ऑफिस और फाइनल कंपटीशन का लिंक किससे हुआ? आपके एट से हुआ। आपने इन दोनों का रिलेशन बता दिया कि दोनों कहाँ पर होने वाले हैं, हेड ऑफिस में होने वाले हैं, और दोनों किससे अटैच है? एट से अटैच है। तो ये क्या है, आपने ऐसी जगह बताई है जहां पर कोई इवेंट होने वाला है। The third one is use at for the time. आप जब टाइम भी इंडिकेट करते हैं ना तो भी आप एट का यूज करते हैं। कैसे? I always wake up at 7 AM। मैं हमेशा 7 बजे उठ जाती हूँ या उठ जाता हूँ। तो आप यहाँ पर 7 AM time को इंडिकेट कर रहे हैं, तो आपने क्या यूज किया है? एट यूज किया है। क्यों? क्योंकि आप किसको इंडिकेट कर रहे हैं? टाइम को इंडिकेट कर रहे हैं। Use at to denote the names of small places. अगर आप किसी स्मॉल प्लेसेस की बात कर रहे हैं, लाइक किसी विलेज टाउन की, तो भी आप एट का यूज कर सकते हैं। For example, my grandfather lives at Madhogarh. मेरे ग्रैंडफादर कहाँ रहते हैं?
माधोगढ़ में रहते हैं। तो माधोगढ़ क्या है, एक छोटी सी जगह हो सकती है या टाउन हो सकता है, विलेज हो सकता है। तो हमने किसका यूज किया है, एट का यूज किया है। क्यों? क्योंकि वो कोई बड़ी जगह नहीं है। अगर बड़ी जगह होती तो हम इन यूज करते, ठीक है, लेकिन वो कोई छोटी जगह है, टाउन विलेज टाइप, तो उसके लिए हमने एट का यूज किया है। तो बच्चों आज हमने जो बेसिक सीखा वो हमने सीखा कि हम months, seasons, part of a day, dates and day या फिर स्मॉल प्लेसेस, एग्जैक्ट लोकेशंस के लिए हम तीन हमने preposition are learn किए, ऑन, इन और एट। अब आप इनको अच्छे से वापस से वीडियोस को देख के ये याद करने का ट्राई करें कि हम इनको डिफ्रेंशिएट कैसे करते हैं, कहाँ कहाँ पर यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल्स खुद से बनाने का, फ्रेम करने का ट्राई कीजिए, जिससे आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट आपके प्रीपोजिशंस के साथ। आज के लिए बस बच्चों इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में आपके और भी बचे हुए प्रीपोजिशंस के साथ। Thank you so much.